हेलो गाइज, आपको एक्जाम में 15 मार्स के लिए पूछा जाता है, बस आप रेगुलरली वीडियो देखो, आपके लिए ये जो चाप्टर है, बहुती आसान में मैं आपको पड़ा दूँगा, डोंट वरी सो गाइज, आज का हमारा लेक्चर नमबर फर्स्ट है, और इसमें हम प्रॉब्लम नमबर फर्स्ट की शुरुवात करेंगे, अब प्रॉब्लम को स्टार्ट करने से पहले, कुछ बेसिक पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसे हम बेसिक कॉंसेट भी कह सकते हैं, ब सिंगल इफेक्ट करना होता है, फिर्स्ट आपको याद रखना है, ट्रायल बैलेंस में जो पॉइंट हमें मिलने वाले, ट्रायल बैलेंस के पॉइंट का हमें सिंगल इफेक्ट करना है, सिंगल इफेक्ट और जो एडजेस्मेंट में इन्फोर्मेशन रहने वाली है उसके मिनिमम टू इफेक्ट्स हमें करना है अगर ट्रायल बैलेंस में कोई हिडन एडजेस्मेंट होगी तो उसके भी हमें टू इफेक्ट्स करना है सो यह बेसिक कंसेट या बेसिक पॉइंट आप याद रखना अब हम कोईशन की शुरुवात करते हैं जैसे हमने 11th क्लास और 12th क्लास का जो चाप्टर था फाइनल अकाउंट उससे सॉल किया था उसी तरह से हम इसी भी सॉल करने वाले फर्स्ट हम एडजिस्मेंट सॉल कर लेंगे और उसके बार जो रिमेनिंग कोईशन बच्टा है उसे ट्रांसपर कर लेंगे अब फर्स्ट हम कोईशन को रीड करते है कोईशन में हमें शुरुवात में दिया है from the following trial balance from the following trial balance of Shri Krishna Mehta prepare the trading account and profit and loss account हमें दो account बनना है first trading account and profit and loss account आगे भी दिया है for the year ended 31st December 2017 and the balance sheet as on that date after taking into account the adjustment given below balance sheet भी बनना है so जो जो accounts हमें बनना है मैंने आप पर बना लिए अब नीचे हमें trial balance दिया है trial balance में हम last में आने हो लें trial balance पर पहले हम adjustments होल कर लेते है first adjustment है stock on 31st December 2017 was valued at rupees 15,000 अब आपको भी पता है कि जो 31st December का stock है means closing date का तो वो जो stock होता है closing stock होता है और closing stock के हमें two effect करना है first asset site में closing stock closing stock की value है 15,000 और second effect trading account के credit site में लेना है by closing stock 15,000 यह जो effects आपके screen पर शोर है आप इसे record कर लेना आपके notebook में क्यूंकि आपको आने वाले example में भी इसे use करना है ओके next adjustment में हमें दिया है insurance was paid to the extent of rupees 400 means जो आने वाला insurance है वो भी हमने paid कर लिया है next year का और जो भी next year के expenses होते है उसे हम कहते है prepared expenses like यह जो expenses है insurance है और insurance हमने already paid कर लिया next year का right so prepared expenses के effect क्या होते है जैसी इसमें insurance हमें बता यह है हम इसे कहेंगे prepared insurance right अब prepared insurance की effect क्या करना है first insurance में से minus कर लेंगे और second effect asset site में show करेंगे हमें trial balance में point दिया है insurance tax and insurance उसकी value हमें दिये 1300 tax and insurance हम यहाँ पर उसे show करना है first tax and insurance 1300 first हम trial balance में जो point दिया है उसे लिखते रहें आपको भी जिस जिस point पर adjustment आ रहे है उसे star या tick करते चलना है right tick करना है मतलब जब last में transfer करेंगे तब हमें उसे repeat नहीं लिखना है यह आपको समझ में आ जाएगा okay so उसे कुछ ऐसा sign देना जिससे आपको समझ आए okay अब हमने trial balance का point लिख लिया इसमें से हमें minus करना है prepared prepared है 400 remaining 900 अभी inner में ही लिखना है because इस पर और एक adjustment है अब prepared का second effect आ जाएगा asset side में prepared insurance 400 got it then adjustment number 3 outstanding liabilities were salary rupees 2000 and taxes 1300 outstanding liabilities means outstanding expenses कुछ expenses हमारे तरफ बाकी है बचे हुए उसे हमें क्या करना है देना है so first हम salary देखते salary क्या करना है आपको यहाँ पर लिखना है to salary जो trial balance में हमें दिया है salary trial balance में का point हमें यहाँ पर लिखना है salary का value दिया है में 8,000 okay so first हम यहाँ पर 8,000 लिख लेंगे और जो outstanding है उसे हमें इसमें add करना है outstanding 2,000 है so plus कर दिया total 10,000 और second effect liability side में outstanding salary 2,000 means इस adjustment की effect क्या होए गाइज first expenses में हमने add कर लिया और second liability और एक expenses हमें इसमें दिया है taxes taxes की value है 1,300 हमें इसमें add करना है because यह combined point है tax और insurance इसलिए इसमें add करना है outstanding tax इसलिए मैंने यह जो 900 है इसे इनर में लिका था 1,300 total 2,200 first add कर लिया और second effect liability side में outstanding taxes 1,300 आ रहा है आपके समझ में last adjustment बहुत ही simple adjustment है depreciate building at 2.5% okay so first trial balance में हमें building check करना है trial balance में building दिया है 2,22,000 sorry 2,20,000 है गलती हो जाती है sorry for that okay हम first यहाँ पर building लिख लेंगे building की value है 2,20,000 और इसमें से हमें minus करना है depreciation 2.5% because depreciation के effect आपको करना है हमेशा जो भी asset पर depreciation रहेगा उसमें से minus कर लेना है और second effect profit and loss के debit side में show करना है okay so 5,500 depreciation आ रहा है अब minus कर लेते है 2,14,500 right 2,14,500 आ जाएगा और अब इसका second effect का आ जाने वाला है second effect जाएगा profit and loss के debit में यहाँ पर 2, depreciation on building 5,500 so guys इस प्रकार से adjustment को solve करना था अब बस जो remaining question है मतलब जो trial balance में जो जो point बचे हुए उसे transfer करना है one by one so starting से हम देखने वाले trial balance में first point है Krishna metas capital capital हमें दिया है उसे यहाँ पर लिखना है Krishna capital लिख लेता हूँ okay Krishna capital की value है 2,90,000 okay then next point है Krishna metas का drawing drawing दिया है 7,600 इसमें से minus कर लेना है drawing capital में से minus होता है 7,600 so minus कर लेते है 2,90,000 minus 7,600 remaining 2,82,400 2,82,400 अभी इसका जो balance है inner में ही लिखना है because हमें net profit या net loss जो भी होगा उसमें add less करना होता है net profit अगर हुआ तो add कर होगे और net loss हुआ तो minus करना होगा okay so next point purchase and sales ऐसा combined point दिया है जो आज हम question solve कर रहे है यह बिल्कुल basic question है लेकिन जो trial balance का format दिया है वो बहुत ही difficult होता है क्योंकि particular debit और credit ऐसा हमें इस form में हमें trial balance दिये हमेशा बच्चे क्या करते है जो point है point को पढ़कर direct transfer करते है लेकिन कभी कभी कुछ point ऐसे होते है जिसको मतलब पढ़ने से लगता है कि debit में जाएगा लेकिन उसकी value credit में show होती है तो आपको जब भी इस तरह से trial balance आपके सामने आएगी तो आपको carefully उसे transfer करना है अब जो point है purchase and sales यह combine point दिया है purchase की value होती है debit में हम purchase की value लिखने वाले यहाँ पर हम opening stock लिखेगे उसके नीचे लिखना है trading के debit में to purchase purchase की value है 89,000 trading के debit में आता है मैंने उसकी value inner में इस वज़े से लिखे है because आगे अगर हमें return दिया होगा तो हमें उसे minus करना है और नहीं दिया तो हम direct outer में लिख लेंगे next point है sales sales हमें show करना है trading के credit में buy sales 1,50,000 अब next point इसमें दिया है return sales and purchase return ऐसा combined point है so sales return की value debit में होती है और purchase return की credit में so sales return का हम क्या करने वाले sales में से minus कर लेंगे return sales return की value है 2,800 इसे minus कर लेना है so 1,47,200 balance मिलेगा और purchase return की purchase में से minus करना है return purchase return की value है 4,500 so remaining balance 84,500 okay then next point stock stock दिया है opening stock 12,000 यहाँ पर सबसे उपर लिखना है opening stock opening stock की value है 12,000 then next point wages wages से 8,000 उससे भी trading account की debit में show करना है wages 8,000 building building हमने use किया है freight and carriage जो है 20,000 उसे भी यहाँ पर लेना है to freight and carriage 20,000 यहाँ पर आ जाएगा अब next point है इसमें trade expenses trade expenses यह जो point है आपको बहुत ज़्यदा confuse करेगा क्योंकि उसके साथ कुछ ऐसे expenses है जो अगर आते हैं तो हमें उसका effect change करना होता है लेकिन उसके साथ की effect अगर मतलब जैसे trade expenses के साथ office expenses, sundry expenses, general expenses और misliness expenses यह अगर साथ आते हैं मतलब यह चारों में से जो भी इसके साथ एक आएगा trade expenses और like जैसे trade expenses और general expenses यह दोनों साथ आ गए तो तब तो उस situation में हमें trade expenses को शो करना है trading के debit में और जो general expenses है उसे तो profit and loss के debit में शो करना है लेकिन अगर यह चारों उसके साथ नहीं आते हैं बस only trade expenses आता है तब हमें उसे profit and loss के debit में शो करना है यह change रहेगा यह जो point है इस पर मैंने जो 11 का वीडियो बनाया था उसमें भी explain किया है so trade expenses हमें दिया है 2000 और उसके बार advertisement 2400 उसे भी यही लिखना है advertisement 2400 then next interest अब interest point है यह दोनों तरप आस दगता है debit में भी और credit में भी profit and loss के debit में भी लिखते हैं और credit में भी लिखते हैं लेकिन इसे हमें काई transfer करना है इसकी value credit में दीए इसलिए हम उसे credit में लिखने वाले है by interest कितनी value है 3500 then tax and insurance हमने use किया है dators and creditors again combined point है dators आजाएगा asset में 65,000 और creditors आएगा liabilities में यहाँ पर लिख लो creditors creditors की value है 12,000 okay yes अब आगे कह दिया है bills receivable and bills payable यह भी combined point है bills receivable asset में लिखना है और payable liability में bills receivable 60 कितना है bills receivable है 15,000 sorry 15,000 और bills payable उसकी value है 7,000 okay right next इसमें cash at bank 12,000 and cash in hand 1,900 दिया है दोनों भी asset में आता है cash at bank 12,000 and cash in hand 1,900 last point है salary salary हमने already use कर लिया है so transfer भी हो गया अब बस close करना है step by step close करते है first हमीं check करना है trading account की debit side greater है या credit side greater है so इस question में trading account की debit side greater मिलने वाली है so total कर लेते है total हमें check कर लेंगे first 1,47,200 plus 15,000 1,62,200 यह total मिल रही है उसे debit में लिख लेंगे 1,62,200 और यह जो भी values हमें दिख रहे है वन बाइवन माइनस कर लेंगे CD और यह जो gross profit है इसे हमें transfer करना है profit and loss के credit site में और यहाँ पर लिख लेंगे by gross profit brought down 37,700 ओके so first account यहाँ पर complete हो गया second account आप क्या करने वाले है उसे close करने वाले second account है profit and loss account so guys इसकी भी हम total check कर लेते कौन सी site हमें greater मिल रहे है credit site I think greater है 37,700 plus 3,500 okay so total कितना मिलने वाला है total मिल रहा है 41,200 okay 41,200 और उसमें से हमें debit के जो values दिख रहे है उसे minus करना है 1 by 1 minus करते 2,200 minus करेगे first उसके बाद 10,000 then 5,500 then 2,000 and 2,400 so 19,100 balance मिलेगा 19,100 okay इसे हमें नाम देना है to net profit carried down okay अब जो ये net profit मिला है इसे हमें add करना है capital में net profit add हो जाएगा net profit 19,100 100 अब capital की total कर लेते है 2,000,000 2,000,000 2,000,000 2,000,000 plus 19,100 3,000,000 1,500 3,000,000 1,500 इतना balance मिलेगा और last में 3,000,000 3,000,000 इतना इतना बैलेगा 3,000,000 अब बस asset चेक कर लेते हैं asset में हमें first point लिए 15,000 प्लस 400, प्लस 214,500, प्लस 65,000, प्लस 15,000, प्लस 12,000, and 1,900, yes, so guys, 323,800 से, जो balance sheet है, वो हो जाएगी, टैली, और इस प्रकार से हमें मिलने वाले है 15 marks, so hope so guys, आज का जो हमने lecture लिया है, आपको पसंद आया होगा, कोई भी अगर doubt हो, तो comment करना,